कोरोना से हुई मौतों के आंकड़े पर राज्य सरकार घिरती हुई नजर आ रही है। सवाल सही भी है कि अचानक सरकार को कैसे पता चला कि राज्य में कहीं आंकड़ों को लेकर घोटाला चल रहा है, और फिर कल तक इस बात की कोई जानकारी सरकार की तरफ से क्यों नहीं दी गई कि आंकड़ों को लेकर कोई जांच चल रहा है और मौजूदा समय में जो आंकड़े सरकार द्वारा जारी किए गए हैं उस पर संदेह है। लेकिन कल अचानक से एक ही दिन में चार हजार के लगभग मौतों को बढ़ा दिया गया। नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने सरकार के इस आंकड़ों को पूरी तरह से फर्जी बताया है और दावा किया है कि असली मौत का आंकड़ा तो इससे भी बीस गुना ज्यादा है। और इस दावे को एक प्रकार का समर्थन भी मिल रहा है क्योंकि केवल राजधानी पटना के दर्जनों ऐसे अस्पताल है जहां का डेटा इस आंकड़े में जोड़ा ही नहीं गया है। अगर हम नेताओं को एक किनारे छोड़ दें तो इसके बाद भी स्वास्थ्य विभाग को नजदीक से समझने वाले और पूरे मामले पर अच्छे से नजर रखने वाले विशेषज्ञों का भी मानना है कि सरकार ने जो आंकड़ा जारी किया है असल आंकड़ा उससे भी कई गुना ज्यादा है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। सरकार की तरफ से बताया गया था कि बिहार में मौत की दर जीरो दशमलव सात छह फीसदी है, लेकिन मात्र एक रात में यह सब कुछ बदलकर एक दशमलव जीरो सात फीसदी हो गया। लापरवाही थोड़ी बहुत होती है, लेकिन बिहार में तो मौत के बहत्तर फीसदी मामले को डेटा में दिखाया ही नहीं गया था। अब बिहार में अचानक से बढ़ाए गए बहत्तर फीसदी मौत के आंकड़ों के कारण पूरे देश में चल रहे डेटा को भी सुधारा जा रहा है। नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने इन आंकड़ों पर सवाल उठाते हुए लिखा है कि नीतीश जी इतनी झूठ मत बोलिए और बुलवाइए कि उसके बोझ तले दबने के बाद कभी उठ ना पाए। जब फंसे तो एकदम से एक दिन में चार हजार मौतों की संख्या बढ़ा दी। नीतीश सरकार मौतों का जो आंकड़ा बता रही है उससे बीस गुना ज्यादा अधिक मौतें हुई हैं। नीतीश सरकार ही फर्जी है तो आंकड़े फर्जी तो होंगे। विपक्ष की तरफ से पहले भी और अब भी लगातार कहा जा रहा है कि सरकार मौत के फर्जी आंकड़ों को दिखा रही है और इस बात को बल उच्च न्यायालय की तरफ से तब मिल गया जब बीच कोरोना में पटना हाईकोर्ट की तरफ से फटकार लगाते हुए सरकार को कहा गया कि वे मौत के असली आंकड़ों को सामने क्यों नहीं ला रही है। अब मौजूदा समय में सरकार ने जो नया आंकड़ा जारी किया है उस पर भी साफ तौर पर प्रश्न उठाया जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल तो यह उठता है कि अगर सरकार को ऐसा लगा था कि अलग अलग जिलों से आ रहे आंकड़े सही नहीं है तो फिर सरकार की तरफ से इसके बारे में इसके पहले क्यों कुछ नहीं कहा गया। सरकार ने हाईकोर्ट की फटकार के बाद जिलों में जांच करने के लिए टीम का गठन किया, तो आखिर टीम ने इसके पहले कुछ तो इनपुट दिया होगा कि जिलों में इस प्रकार से आंकड़ों के साथ खेल किया जा रहा है। यह भी बताया होगा कि आखिर किसके निर्देश पर यह सब कुछ हो रहा है। तो फिर सरकार अब उन नामों को क्यों छुपा रही है, और अगर सरकार नाम छुपा रही है तो यह क्यों नहीं माना जाए कि यह सब कुछ सरकार के इशारे पर ही हुआ है और अब भी सरकार असल आंकड़ा सामने नहीं ला रही है।
कल तक बिहार सरकार अपना पीठ थपथपा रही थी कि वह देश में कोरोना के कारण हुई मौतों में एक बड़ा राज्य होने के बावजूद काफी नीचे है, लेकिन कल अचानक से बिहार बारहवें नंबर पर आ गया। इसके पहले बिहार सोलहवें नंबर पर था। आप खुद सोचिए कि पांच फीसदी दस फीसदी तक का आंकड़ा गलत होगा तो हम मान सकते थे, लेकिन बिहार में तो मौत का बहत्तर फीसदी आंकड़ा ही गायब था और अब भी जो आंकड़ा जारी किया गया है वो ठीक नहीं है। इसका प्रमाण है कि राजधानी में ही दो दर्जन से ज्यादा अस्पतालों में हुई मौतों को इस डेटा में शामिल ही नहीं किया गया है। इसी प्रकार से बिहार के अलग अलग जिलों में कितने अस्पताल होंगे जहां का आंकड़ा सरकार के पास पहुंचा ही नहीं होगा। सरकार ने इस बार अपने आंकड़े में कहा है कि राजधानी पटना के अंदर अब तक दो हजार दो सौ तिरानवे मौतें हुई हैं, लेकिन दैनिक भास्कर ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि केवल अप्रैल और मई महीने के दौरान पटना के केवल तीन घाटों पर ही तीन हजार दो सौ तैंतालीस लोगों का अंतिम संस्कार कोविड प्रोटोकॉल के तहत किया गया है। अब कुल मिलाकर यह राज्य की उस व्यवस्था का प्रमाण है जो बिल्कुल खराब हो चुका है। सरकार की तरफ से आगे उन अधिकारियों पर क्या कार्रवाई की जाती है जिन्होंने कोरोना के आंकड़ों में खेल किया, यह देखने लायक होगा। और अगर कार्रवाई नहीं होती है तो फिर सरकार से सवाल क्यों नहीं पूछा जाए, इसका जवाब भी स्वास्थ्य मंत्री को देना होगा। आगे अगर कार्रवाई की खबर आएगी तो हम उसे आप तक जरूर पहुंचाएंगे। बाकी आप वीडियो को शेयर कीजिए, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अगर YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।